नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
सरकारी स्कूल के कक्षा तीन के सभी बच्चे 20 मार्च तक सीखे पढ़ना लिखना। नए साल में स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग सरकारी स्कूलों, शिक्षकों और बच्चों को टारगेट कर कई काम करेगा। इसे लेकर शिक्षा सचिव के रवि कुमार ने शिक्षकों के बीच मार्च 2023 तक के लिए कई टास्क दिए हैं। इसमें सबसे प्रमुख यह है कि कक्षा तीन के बच्चे आगामी 20 मार्च तक पढ़ना लिखना सीख लें। शिक्षा सचिव ने जो टास्क दिए हैं उसे पूरा करने की जिम्मेदारी जिला शिक्षा पदाधिकारियों की होगी। शिक्षा व्यवस्था में सुधार के लिए सचिव ने एक निर्देश जारी किया है। जारी निर्देश में कहा गया है कि अब क्लास में स्कूली बच्चे मोबाइल नहीं ले जा पाएंगे। बिना बायोमेट्रिक के शिक्षकों को वेतन भुगतान भी नहीं हो पाएगा। Jharkhand में पाँच जनवरी तक छाए रहेंगे बादल। Jharkhand के लोगों को ठंड के बीच एक सुकून भरी खबर है। बता दें, फिलहाल बारिश नहीं होगी। आगामी पाँच जनवरी 2023 तक बादल छाए रहेंगे, पर कुहासा से राहत नहीं मिलेगी। हजारीबाग का तापमान 9 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच गया है। वहीं कुहासा से लोगों का चलना मुश्किल हो गया है। इस ठंड में जनजीवन प्रभावित हुआ है। बता दें, मौसम विभाग ने शनिवार को पूर्वानुमान जारी किया था कि पाँच और छह जनवरी 2023 को राज्य के कई जिलों में हल्की बारिश हो सकती है, लेकिन अब हवा का रुख बदल गया है, इससे बारिश की उम्मीद नहीं है। मौसम विभाग ने अब पूर्वानुमान किया है कि अब पाँच जनवरी तक आकाश में बादल छाए रहेंगे, लेकिन बारिश नहीं होगी। Jharkhand में कोरोना को लेकर स्वास्थ्य विभाग अलर्ट, वैक्सीनेशन पर जोर। विदेश में बढ़ते कोरोना संक्रमण को देखते हुए देश समेत Jharkhand में स्वास्थ्य विभाग अलर्ट मोड में है। कोरोना संक्रमण की रोकथाम को लेकर सरकार भी गंभीर है। राजधानी Ranchi के रिम्स में इसकी रोकथाम को लेकर तैयारियां जोरों पर है। हर दिन होने वाले टेस्ट को भी बढ़ाया जा रहा है, वहीं वैक्सीनेशन को भी बढ़ावा दिया जा रहा है। फिलहाल राज्य में कोरोना के दो मरीज संक्रमित हैं। बता दें, कोरोना संक्रमण की रोकथाम को लेकर सरकार ने रेलवे स्टेशन से लेकर बस स्टैंड और एयरपोर्ट तक शिविर की व्यवस्था की है। एक जनवरी 2023 को बिरसा मुंडा हवाई अड्डा, हटिया और Ranchi रेलवे स्टेशन के साथ ही बस स्टैंड पर कोरोना जांच शिविर लगाए गए हैं। Jharkhand में धार्मिक उपद्रव फैलाने वाले 128 आरोपियों के खिलाफ मुकदमा। Jharkhand में धार्मिक उपद्रव फैलाने और आपत्तिजनक टिप्पणी कर दूसरे की धार्मिक भावना को ठेस पहुंचाने वाले 128 आरोपियों के खिलाफ मुकदमा चलेगा। पुलिस की जांच रिपोर्ट के आधार पर सरकार ने सभी के खिलाफ मुकदमा चलाने की अनुमति दे दी है। इसमें Ranchi जिला से मोहम्मद शकील उर्फ कारू और मोहम्मद मुन्नू उर्फ मुजाहिन के नाम शामिल है। दोनों पर हाल ही में डेली मार्केट थाना में केस दर्ज हुआ था। वहीं सिमडेगा के भास्कर मणि त्रिपाठी के खिलाफ सिमडेगा थाना में 17 नवंबर 2020 को केस दर्ज हुआ था। वहीं खूंटी से भी मौलाना मुर्शिद आलम, फिरोज खान, वाहिद आलम, अब्दुल सत्तार और सरफे आलम उर्फ मुन्ना का नाम शामिल है।
Jharkhand में बच्चे को गोद लेने के लिए सिविल सर्जन से लेनी होगी मंजूरी। बच्चे को गोद लेने के लिए सामाजिक संस्था और लोगों को अब नई प्रक्रिया से गुजरना होगा। बता दें, नियमावली 2022 के नियम सैंतीस के अनुसार जिला अस्पताल प्रबंधन की ओर से प्रमाण पत्र निर्गत करना अनिवार्य किया गया है। इसमें बच्चे गोद लेने को लेकर शर्तें रखी गई है। इसके तहत बच्चा को गोद लेने के लिए अब सिविल सर्जन से अनुमति लेनी होगी। नियम के अनुसार अगर किसी परिचित नर्सिंग होम, अस्पताल या किसी एनजीओ से बच्चे की सूचना मिलती है तो उसके आधार पर आप बच्चे को गोद नहीं ले सकते। इसके तहत सिविल सर्जन द्वारा बनाया गया मेडिकल बोर्ड पहले बच्चे को देख समझ कर उसका भौतिक सत्यापन करेगा कि बच्चा सामान्य कैटेगरी का है या फिर विशेष। वहीं राज्य की बाल गृह एवं दत्तक ग्रहण संस्था करुणा एनएमओ ने सिविल सर्जन कार्यालय को पत्र लिखकर दिशा निर्देश के अनुरूप प्रमाण पत्र निर्गत करने का आग्रह किया है। ऐसे में कोई भी परिवार अगर किसी बच्चे को गोद लेना चाहता है तो उन्हें इस प्रक्रिया से गुजरना होगा। हुंडरू फॉल से लापता पर्यटक सकुशल बरामद। नया साल के पहले दिन रविवार को हुंडरू फॉल से लापता हुए पश्चिम बंगाल हावड़ा जिले के उदय नारायणपुर निवासी रतन गाछी 50 वर्षीय व बोकारो के कसमार निवासी रंजीत घासी 26 वर्षीय सोमवार की सुबह से सिकंदरी पुलिस को सकुशल मिल गए हैं। दोनों पर्यटक हुंडरू फॉल से गायब हो गए थे। Jharkhand के लोगों को तीन नए एयरपोर्ट की सौगात। नए साल में Jharkhand वासियों को तीन नए एयरपोर्ट की सौगात मिलने वाली है। इन एयरपोर्ट में यात्रियों को अधिक सुविधाएँ मिलेंगी। Ranchi और देवघर के बाद पूर्वी सिंहभूम के धालभूमगढ़ एयरपोर्ट के अलावा बोकारो और dumka में भी एयरपोर्ट की सुविधा लोगों को मिलेगी। इसी तरह से राज्य में कुल पाँच एयरपोर्ट हो जाएँगे, जहां से यात्रियों को आने जाने में काफ़ी सहूलियत मिलेगी। बता दें, नए साल बोकारो वासियों के लिए नई सौगात लेकर आ रही है। रिम्स में मरीजों के परिजनों को मिलेगी विश्राम गृह की सुविधा। विभिन्न राज्यों व जिलों से रिम्स आने वाले मरीजों के परिजनों को अब रहने में दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि पावर ग्रिड के सहयोग से 310 बेड का विश्राम गृह तैयार हो गया है। उम्मीद है कि जनवरी में इसका उद्घाटन हो जाएगा। बिल्डिंग को हैंड ओवर लेने की प्रक्रिया चल रही है। बिल्डिंग में बिजली और पानी की व्यवस्था को दुरुस्त किया जा रहा है। उम्मीद है कि पंद्रह दिनों में बिजली और पानी की व्यवस्था कर दी जाएगी। बता दें, पंद्रह करोड़ रुपए खर्च कर यह भवन तैयार किया गया है। विश्राम गृह में परिजनों को एक बेड के साथ लॉकर भी मिलेगा। गुमला जिले को चौदह दिनों तक बिजली संकट का सामना करना होगा। गुमला के करीब पाँच लाख की आबादी को अगले चौदह दिनों तक बिजली संकट का सामना करना पड़ेगा। यहाँ एक सौ बत्तीस बाई तैंतीस ग्रिड में लगे बीस एमवीए के बड़े ट्रांसफार्मर में खराबी आ जाने के बाद इससे आपूर्ति बंद करने का निर्णय लिया गया। संचरण अनुमंडल गुमला ने दो से चौदह जनवरी तक शट डाउन करने का निर्णय लिया है। मरम्मत का काम दो जनवरी से शुरू होगा। इस दौरान ग्रिड से संबंधित इलाके को ट्रांसफार्मर नंबर दो से लोड शेडिंग कर बारी बारी से आधी बिजली दी जाएगी। ज्ञात हो कि ग्रिड के 20 एमवीए क्षमता के दो बड़े पावर ट्रांसफार्मर से करीब 25 मेगावाट बिजली सप्लाई होती है।
पूर्वी सिंहभूम के डुमरिया सीओ का हार्ट अटैक से निधन। नए साल के दूसरे दिन कोल्हान वासियों के लिए बुरी खबर है। पूर्वी सिंहभूम जिले के सबसे पिछड़े प्रखंड डुमरिया में पदस्थापित अंचलाधिकारी राम नरेश सोनी की 45 साल की उम्र में निधन हो गया। सोमवार की सुबह हार्ट अटैक से मौत हो गई। तीन मार्च 2021 को राम नरेश सोनी डुमरिया सीओ के पद पर पदस्थापित थे। बाद के दिनों में उन्हें मुसाबनी प्रखंड के सीओ का प्रभार भी सौंपा गया था। सीओ के निधन की सूचना पाकर जमशेदपुर सांसद विद्युत वरण महतो भी एमजीएम अस्पताल पहुँचे और घटना की जानकारी ली। cm Hemant के फैसले से राज्य के फार्मासिस्टों ने जताई चिंता। गांव-गांव में दवा दुकानें खोलने और दसवीं पास से दवा बंटवाने के सीएम हेमंत सोरेन के बयान पर अखिल भारतीय फार्मासिस्ट एसोसिएशन के सदस्यों ने आपत्ति जताई। उन्होंने कहा है कि गांव-गांव में दवा दुकानें खोलने का निर्णय तो सराहनीय है, पर दसवीं पास से दवा बंटवाने की योजना सही नहीं है। बता दें, अखिल भारतीय फार्मासिस्ट एसोसिएशन के सदस्यों ने सरकार के उस फैसले पर आपत्ति जताई जिसमें सीएम हेमंत सोरेन ने कहा है कि गांव-गांव में दवा दुकान खोली जाएगी और दसवीं पास से दवा बंटवाई जाएगी। इस संबंध में अखिल भारतीय फार्मासिस्ट एसोसिएशन झारखंड के प्रदेश अध्यक्ष जितेंद्र शर्मा ने कहा है कि आज सबसे ज़्यादा भ्रष्टाचार कहीं है तो फार्मेसी के क्षेत्र में है और सबसे ज़्यादा दोहन किसी का हो रहा है तो वो फार्मासिस्टों का ही हो रहा है। फार्मासिस्ट एसोसिएशन के प्रदेश अध्यक्ष जितेंद्र ने सवाल करते हुए कहा है कि इस व्यवस्था से समझा जा सकता है कि ग्रामीणों के स्वास्थ्य का क्या हाल होगा। Jharkhand में नए साल पर 45 करोड़ की शराब गटक गए लोग। नए साल के जश्न में लोग डूबे हुए हैं। लोगों पर अभी भी खुमारी छाई हुई है। वहीं Jharkhand में लोगों ने नए साल का स्वागत बड़े ही जोर शोर से किया। लोगों में इस कदर उत्साह है कि महज दो ही दिनों में लगभग 45 करोड़ रुपए की शराब की Jharkhand में बिक्री हो गई। इससे सरकार भी काफ़ी खुश है। बता दें, कोरोना की चौथी लहर की सुगबुगाहट के बीच राज्य में नए साल पर लोगों ने जमकर जश्न मनाया। होटल से लेकर छोटे बड़े सभी पार्कों में न्यू ईयर सेलिब्रेशन जोरों पर है। मिली जानकारी के अनुसार नए साल के जश्न में Jharkhand के लोग लगभग 45 करोड़ रुपए की शराब गटा गए हैं। हालाँकि अभी आधिकारिक आंकड़े आने बाकी हैं। अनुमान लगाया जा रहा है कि यह आंकड़ा बढ़ भी सकता है। धन्यवाद।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.